क्या आप भी मेरी तरह chaat खाने के बहुत ही शौकीन हैं? तो चलिए आपके लिए लेकर आई हूँ एक मज़ेदार सी chaat recipe जिसे आप घर में झटपट बना सकते हैं और इसे खाकर मज़ा आ जाएगा। तो यहाँ पर मैंने लिए हैं आधा कप सफ़ेद वाले मटर। ये इजीली मार्केट में मिल जाते हैं और ये जो मटर है ना, इन्हें अच्छे से धोकर रात भर के लिए पानी में भिगो दीजिए। अब मटर जो है अच्छे से फूल चुके हैं। तो अब आप क्या करेंगे कि ये जो पानी है इसे फेंक देंगे और चार पांच बार ना बहुत अच्छे से इन मटर को धोना है, क्योंकि इनमें एक स्मेल होती है, उसका निकलना बहुत ही ज़रूरी है। तो अच्छे से चार पांच बार धो ज़रूर लेना। अब ये जो मटर हैं इन्हें हम डाल देंगे एक कुकर के अंदर। अब यहाँ पर मैंने दो कच्चे आलू को छील कर कट करके और धोकर इसमें डाल दिया है। इसमें डालेंगे आधा चम्मच नमक, एक चौथाई चम्मच हल्दी पाउडर, जिससे कलर अच्छा आ जाए। अब आप इसमें पानी डाल दें और कुकर का ढक्कन बंद करें। मीडियम फ्लेम पर इसमें दो सीटी लगाएंगे, फिर लो फ्लेम पर पाँच सात मिनट के लिए इन्हें पकने देंगे। उसके बाद फ्लेम ऑफ करके प्रेशर ख़त्म होने के बाद आप कुकर को ओपन करेंगे। तो यहाँ पर प्रेशर ख़त्म हो चुका है, कुकर ओपन कर लिया है। ये देखिए मटर और आलू दोनों ही चीज़ें अच्छी सॉफ्ट हो गई हैं। इस ragda chaat को बनाने के लिए मटर ऐसी ही सॉफ्ट चाहिए, एकदम हाथ से ऐसे मैश हो जाने वाली। अब आप गैस पर रख दीजिए एक कढ़ाई और इसमें डाल दीजिए थोड़ा सा तेल। तो मैंने सरसों के तेल का इस्तेमाल किया है और जब तेल गर्म हो जाएगा तो आधा चम्मच जीरा डाल दें, दो हरी मिर्च बारीक कट करके डालें, एक मीडियम साइज़ का प्याज बारीक कट करके डाला है। इन सभी चीज़ों को मीडियम फ्लेम पर थोड़ा सा भून लेंगे। तो प्याज को ना बहुत ज़्यादा डार्क नहीं करेंगे। इस तरह जब प्याज का थोड़ा कलर चेंज हो जाएगा तो इसमें दो टमाटर बारीक कट करके डालेंगे, ऊपर से थोड़ा सा नमक डालेंगे, आधा चम्मच लाल मिर्च पाउडर, एक चम्मच chaat मसाला और आधा चम्मच भुना हुआ ज़ीरा पाउडर डाल दें। अच्छी तरह आप इसे मिक्स करें और टमाटर को सॉफ्ट होने तक इसे कुक करें। तो अब देखिए टमाटर अच्छे सॉफ्ट हो गए हैं, मैंने इन्हें मैश कर दिया है। अब जो हमने सफ़ेद मटर और आलू उबाल कर रखे हैं ना, इन्हें पानी सहित इसमें डालेंगे और बहुत अच्छे से मिक्स कर देंगे। अब यहाँ पर ना आपको क्या करना है, ये जो मटर और आलू है ना, इन्हें थोड़ा थोड़ा ऐसे लैडल से मैश कर देना है। सारी मटर मैश नहीं होनी चाहिए, कुछ मटर को ऐसे मैश करें। अब मुझे पानी कम लग रहा था तो थोड़ा गर्म पानी डाल दिया। अच्छी तरह मिक्स करेंगे, तीन चार मिनट के लिए इसे ऐसे ही कुक करेंगे। बस अब इसमें डाल देंगे आधा चम्मच आमचूर पाउडर और थोड़ा सा हरा धनिया। अच्छी तरह मिक्स कर दीजिए और फ्लेम को ऑफ कर दीजिए। इस तरह की कंसिस्टेंसी इसकी होनी चाहिए। तो चलिए अब हम अपनी chaat को पूरी तरीके से तैयार कर लेते हैं। अब यहाँ पर जब ये chaat बन जाएगी तो इसे एक प्लेट में सर्व कीजिए।
अब यहाँ पर मैंने ली है ये दो papd और papd को ना ऐसे तोड़कर इसके ऊपर डालेंगे। ये papd मैंने घर में ही बनाई है, आप चाहें तो मार्केट से भी papd ले सकते हैं। अगर आपको इन papd की रेसिपी चाहिए तो कमेंट करें, उसकी रेसिपी मैं आपके साथ ज़रूर शेयर करूँगी। अब यहाँ इसके ऊपर दही बिलोकर डाल दीजिए, थोड़ा बारीक कटा हुआ प्याज डाल दीजिए और थोड़ा सा बारीक कटा हुआ टमाटर डाल दीजिए। और उसके बाद ना आप डालिए इसमें बारीक कट की हुई हरी मिर्च। अगर आप हरी मिर्च नहीं खाते तो स्किप भी कर सकते हैं। अब इसमें खट्टी मीठी इमली की चटनी डाल देनी है और उसके बाद हरे धनिए और पुदीने की चटनी डालें। अब यहाँ पर हम डालेंगे इसके ऊपर थोड़ा सा काला नमक, थोड़ा सा पीली मिर्च का पाउडर। पीली मिर्च का पाउडर डालने से ना chaat में बहुत ही बढ़िया टेस्ट आता है। अब भुना हुआ ज़ीरा पाउडर डाल दें और ऊपर से हरा धनिया डाल दें। अब यहाँ पर मैंने नायलॉन सेब इसके ऊपर डाल दी है, जिससे ये और भी टेस्टी लगेगी। अब ये देखिए हमारी बहुत ही टेस्टी मार्केट में मिलने वाली बहुत ही मज़ेदार ragda chaat है तैयार। तो आप भी अपने घर पर झटपट से ये chaat बनाइए और एंजॉय कीजिए।
अगर आपको ये ragda chaat पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक, कमेंट और शेयर ज़रूर करें।